जब लोगों के पास डेवलपमेंट नहीं बचती तो लोग मोरालिटी पर जाते हैं। आपको लगता है कि इस देश के अंदर अब मोर देन एवर फैक्ट्स के बद, के अलावा फैक्ट्स के हटा के कंप्लीटली मोरालिटी और एथिक्स को बार बार पब्लिक को अपील करके पॉलिटिक्स लड़ी जा रही है हर पार्टी की तरफ से कि अब 2024 के जिस तरह से चुनाव भी लड़े गए, जैसे कांग्रेस ने बोला constitution, डेमोक्रेसी इन थ्रेट, ये सब ये सब, ये वैलिड मॉरल कंसर्न्स है जिनको आप सब्सटैंशिएट नहीं कर सकते एविडेंस के साथ एग्जैक्टली, अनलेस आप जाके एक स्पेसिफिक स्टडी करो और आप बोलो कि यहाँ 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 डेमोक्रेसी खतरे में थी। जब तक आप वो करोगे तब तक टाइम बीत जाएगा। तो इसलिए आप मोरालिटी पे वो करते हो। आपके पत्रकारिता के जीवन के अंदर क्या हमेशा से चुनाव या हमेशा से पॉलिटिक्स मोरालिटी के ऊपर लड़ी गई है, या has there been a time when it's been completely fact based, किसने क्या विकास करा, किसने क्या डेवलपमेंट करी?
नहीं नहीं, फैक्ट बेस्ड चुनाव मुझे लग रहा है केवल 2019 का था, उसमें भी लेकिन गाली गलौज और रेटोरिक्स बहुत चले हैं। फिर भी केवल डेवलपमेंट एजेंडा को लेकर के मुझे लग रहा है 2019 का ही चुनाव लड़ा गया था। इस बार भी भाजपा की पूरी योजना यही थी, क्योंकि 2019 से तो अधिक ही विकास के कार्य हुए हैं, लेकिन उन्हें फर्स्ट फेज के चुनाव में लग गया कि इस बार का अपोजिशन जो है ना वो अलग नैरेटिव लेके चल रहा है। तो उसके बाद आप देखिए फर्स्ट फेज के चुनाव तक नरेंद्र मोदी की जो इलेक्शन स्पीचेज हैं बिल्कुल अलग लाइन पे हैं।
हम्म।
फर्स्ट फेज के बाद मुसलमान, मंगलसूत्र, तमाम तरह की मतलब रेटोरिक जो है ना वो उसमें आ जाता है।
हम्म।
तो वो इसलिए आया क्योंकि उनको लग रहा था हम केवल डेवलपमेंट का एजेंडा बेच करके हम चुनाव जीत सकते हैं, लेकिन जनता उस बात को स्वीकार नहीं रही थी, क्योंकि राहुल गांधी जैसे लोग या इंडिया अलायंस के अन्य मेंबर जो है वो एक लाल किताब ले लिया उन्होंने, तीन लेयर पे ये काम कर रहे थे, रैलियों में स्पीच दिया कि ये देखिए संविधान है, इसको बदल देंगे, जबकि सौ बार से अधिक कांग्रेस ने संविधान में संशोधन किया है और संविधान में बदलने का प्रावधान है।
हम्म। It's called amendments.
Exactly <laughs> संशोधन कर सकते हैं। तो वो बोल रहा है कि संविधान बदल देंगे और आरक्षण आपका हटा दिया जाएगा।
हाँ।
अब आरक्षण और संविधान और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, ये तीन चीज ऐसे हैं ना कि कोई आदमी कुछ भी नहीं जानता हो, खास करके दलित वर्ग जो है, ये तीन चीज अवश्य जानता है।
सिविक्स इस लेवल लेवल की तो पढ़ाई देते हैं हर किसी को।
नहीं भी पढ़ा है ना, फिर भी गांव में जो नुक्कड़ नाटक और फलाना ढिमका इस तरह के होते हैं, तो पॉलिटिकल आउटफिट्स जो है वो वहां तक उस तरह के नैरेटिव पहुंचाते हैं। ये बाबा साहब हैं, उन्हें संविधान दिया है और इससे तुमको आरक्षण मिलते हैं। पहला लेयर हो गया रैली में स्पीच देना और हर दिन पांच बार देना, जितनी सभाएं इन्होंने की है। उसके बाद इन्होंने क्या किया, खाली राहुल गांधी ने नहीं बोला, अखिलेश भी यही बात बोल रहा है, तेजस्वी भी यही बात बोल रहा है, आम आदमी पार्टी भी यही बात बोल रही है, टीएमसी भी यही बात बोल रही है। सेकेंड लेयर पे क्या होता है कि इन्होंने फिजिकल प्रिंट आउट लिए उस बात के, बाबा साहेब के constitution की प्रस्तावना, प्रियम्बल जो है हमारा, हम भारत के लोग, बाबा साहेब का फोटो और नीचे लिखा कि इसी संविधान को भाजपा हटाने जा रही।
हम्म।
फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ दूसरे लेयर पे। तीसरे लेयर पे ध्रुव राठी और बाकी गैंग थे जो इस नैरेटिव को पुश कर रहे थे कि भैया ये तो डिक्टेटरशिप आ गई और डिक्टेटरशिप में संविधान तो होता ही नहीं कुछ।
हम्म।
तो ये स्ट्रेटजी लेकर के ये लोग चले हैं और इसको काउंटर करने के लिए आपको फिर अपने कोर वोटर बैंक को भावनात्मक स्तर पे ही प्लीज करना था। उसके अलावा भाजपा के पास कोई चारा नहीं था। इन्होंने उसको भी, मतलब ये जब तक रियलाइज हुआ नरेंद्र मोदी एंड बाकी लोगों को, हिंदू मुसलमान राम मंदिर, ये जब से इनके जार्गन में आया, लेक्सिकन में, तब तक देर हो चुकी थी।
हम्म।
उनका प्लान पहले से था, आप विकास को पुश कर रहे थे और आपके पास ऑन ग्राउंड क्या चल रहा है उसका कोई जवाब नहीं था आपके पास।
हम्म।
इस कारण से they have been reduced to.